मैथमेटिक्स को कार्ल फ्रेडरिक गौस ने समस्त प्रकार के विज्ञानों की महारानी कहा था। गेलिलियो गेलीली ने कहा था कि मैथमेटिक्स वह भाषा है जिसमें ईश्वर ने ब्रह्मांड को लिखा है। उसी ईश्वर ने अंतिम ईश्वरीय ग्रंथ क़ुरआन में मैथ्स की लैंग्वेज का प्रयोग किया है, जिसके दूसरे अध्याय का पहला श्लोक अरबी भाषा के तीन अक्षरों अलिफ, लाम और मीम से बना है। जब हम इस पूरे चैप्टर का मैथ्स की दृष्टि से अध्ययन करते हैं तो हम पाते हैं कि इस पूरे पाठ में पहला लेटर अलिफ 4502 बार आया है, दूसरा अक्षर लाम 3202 बार प्रयोग हुआ है तथा तीसरा अक्षर मीम 2195 मर्तबा इस्तेमाल हुआ है। इन तीनों संख्याओं का योग करने पर 9899 संख्या प्राप्त होती है, जिसको क़ुरआन की चमत्कारिक चाबी 19 से भाग देने पर एक पूर्ण संख्या 521 का भागफल प्राप्त होता है। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि क़ुरआन में कुछ वाक्यों के बाद समस्त संसार को चुनौती दी गई थी कि अगर किसी भी मनुष्य को इस बात में शक है कि यह क़ुरआन ईश्वर की ओर से है या नहीं, तो इस क़ुरआन में प्रयोग हुए वाक्यों की तरह का एक ही वाक्य सब मिलकर बना कर दिखाएं। और 1450 वर्ष पूर्व भविष्यवाणी भी कर दी गई है कि समस्त संसार के लोग मिलकर भी प्रयास कर लें तो भी ऐसा कभी नहीं कर सकेंगे। सुनने में ये बात अविश्वसनीय लगती है, लेकिन क्या कोई इसे संभव बता सकता है कि एक वाक्य या कुछ वाक्य ऐसे लिखे जाएं जिसमें आम और ख़ास इंसानों के लिए उनके जीवन की सरल और जटिल दोनों प्रकार की समस्याओं का सर्वोत्तम समाधान भी हो, उसके साहित्यिक सौंदर्य को देखकर साहित्यकार भी कह उठें कि यह सर्वश्रेष्ठ साहित्यिक रचना है। वैज्ञानिक भी उसे पढ़कर बोल उठें कि यह बात तो 21वीं सदी से पहले कोई भी नहीं जान सकता था, इसे क़ुरआन में किसने 1450 साल पहले लिखा। साथ ही वह किसी एक संख्या से विभिन्न रूपों में बंधा हुआ भी हो। फिर आने वाले कल में अगर किसी अज्ञात सूचना की जानकारी मिल जाए तो पता चले कि वह तो क़ुरआन में ठीक आंकड़ों के साथ पहले से मौजूद है तथा इन पांच विशेषताओं के अलावा पचास तरह की और चौंका देने वाली खूबियां भी उन्हीं सीमित शब्दों में समाहित हों तो आप पुकार उठेंगे कि असंभव, ऐसा हो ही नहीं सकता। लेकिन ईश्वर तो सर्वशक्तिमान है और उसने क़ुरआन को इन विशेषताओं से भर दिया है ताकि आप यह न कह सकें कि यह किसी मानव की लिखी हुई किताब है। इसलिए क़ुरआन के आरंभ में उस वैज्ञानिक भाषा से संकेत किया गया जिसको महारानी सिद्ध होने का गौरव प्राप्त है। धन्यवाद।